आप सभी का स्वागत करते हैं अपने यूटूब चैनल टीच सूरज दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो T3X 5G फोन में लॉक स्क्रीन पर कंट्रोल सेंटर को आन और आप कैसे करें जी हां दोस्तों अगर आप भी वीवो T3X 5G फोन का यूज करते हो तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज़द अंट्रेस्टेड और यूजफूल होने वाली है गाइज वीडियो में लश्ट तक बने रहेगा हम आपको शेटिंग के दोरा बताएंगे कि वीवो T3X 5G फोन में लॉक स्क्रीन पर कंट्रोल सेंटर को आन और आप कैसे करें तो आप देख सकतों यहां पे हमारा कंट्रोल सेंटर आन है तो चलिए मैं इसे आफ करते हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा आपको सबसे पहले अपने फोन की शेटिंग को आन करना उसके बाद आप थोड़ा इसको लभ करोगे आपको देख़े यहां पर एका option मिल जाएगा लॉक स्क्रीन वाल पेपर का गॉइऑ आप लॉक वाल पेपर वाले आसन कर दिजिगा आपको इस् प्रकार का इंटरफेस ओन हो जाएगा आपको यहां पर देखें नीचे देख़ने को मिल जाएगा lock screen settings का option guys आप lock screen settings वाले option पर क्लिक कर देना उसके बाद आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस open हो जाएगा आपको यह देखें यहां पर एक option मिल जाएगा open control center from the lock screen guys जो कि यह on है तो आप इसे off कर देना आप जब इसे off कर दोगे तो वही आप जो lock screen पर slide कर रहे थे वह आपको नहीं होगा तो चलिए हम आपको डेमो कराते हैं उसके लिए हम अपने phone को lock करेंगे यहां पर हम अपने phone को lock कर दी हैं तो हम यहां से slide करते हैं guys देखें हम यहां से slide कर रहे हैं हमारा control center यहां नहीं हो रहा है हम यहां से कुछ भी करना चाहें अपने फोन की डाटा को आन करना चाहें यहां से कुछ भी नहीं कर सकते हैं हमारा फोन अगर लॉक है तो हम यहां से श्लाइट करेंगे तो यहां से नहीं होगा तो चलिए मुझे आन करते हैं जब यहां से आन कर दोगे तो आ आप भी वीवो T3 X 5G फोन में लॉक स्क्रीन पर कंट्रोल सेंटर शेटिंग आन और आप करना चाहते हो तो आप इस प्रकार कर सकते हो आई होप गाइज आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें मिलते हैं फिर किसी दिन नेस्ट टॉपिक नेस्ट वीडियो तब तक के लिए बाई टेक हीर